हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज मैं आपके साथ बात करूंगा केंद्रीय विद्यालय संगठन के interview पर कि कैसे आप interview में ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर कर सकते हैं। और बहुत ही बुलेट पॉइंट में बात करने के लिए मैंने वो बुलेट पॉइंट आपके सामने लिख दिए हैं कि इन सब चीज़ों को आप रख लेते हैं तो ज़्यादा इधर उधर दौड़ने भागने सोचने की ज़रूरत नहीं है आपको, और आप बहुत अच्छे तरीके से interview को फेस कर सकते हैं, पास कर सकते हैं और सफल हो सकते हैं। वो फिराक गोरखपुरी का शेर है कि हज़ार बर्क गिरें लाख आंधियाँ उठें, हज़ार बर्क गिरें लाख आंधियाँ उठें, वो फूल खिलकर ही रहेंगे जो खिलने वाले हैं। तो ज़्यादा परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है आपको। अब देखिए, how to score good में मैंने पहले लिखा है कि आप अपना इंट्रोडक्शन जो है बेस्ट वे में दीजिए। बेस्ट इंट्रोडक्शन क्या हो सकता है, क्योंकि सब लोग बेस्ट कहना चाहते हैं। अब कोई आइडियल इसका सांचा तो है नहीं कि किस तरीके से आप बेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि आपकी नज़र में जो बेस्ट है वो किसी और की नज़र में बेस्ट नहीं हो सकता, वो केवल गुड हो सकता है, किसी और की नज़र में वो बेटर हो सकता है। फिर भी आप अपने इंट्रोडक्शन में जो लोग अपनी टेंथ की, ट्वेल्थ की, बी ए, एम ए, ये सब चीज़ें अपनी बताने लगते हैं कि my name is A, my name is B and I have done class tenth from this year, twelfth from this year, from this university, ये बताने की कोई ज़रूरत आपको नहीं है, क्योंकि आप अपने बायोडाटा में ये सब मेंशन कर चुके हैं ऑलरेडी। ठीक है, आपने मेंशन कर दिया है बायोडाटा में, तो अब आप बताएंगे कि बेस्ट इंट्रोडक्शन में कि मैं कौन हूँ। दरअसल ये एक दार्शनिक प्रश्न है कि मैं कौन हूँ। अगर व्यक्ति को ये पता ही चल जाए कि मैं कौन हूँ तो बुद्ध बन जाए। अगर व्यक्ति को ये पता चल जाए कि वो कौन है तो गांधी बन जाए, वो विवेकानंद बन जाए। तो आपको अगर पता नहीं है तो कम से कम आप बता सकते हैं कि अपनी क्वालिटीज़ क्या है, ये तो आपको पता हो सकती है कि आपकी क्वालिटीज़ क्या हैं। तो आप जब भी अपना इंट्रोडक्शन देंगे तो आप बताएंगे कि मेरा नाम ए है और मैं बी जगह से आता हूँ और मेरी क्वालिटीज़ क्या हैं। तो पहला क्वालिटी आपका क्या है कि आप पैशनेट हैं, दूसरा इनोवेटिव है, और तीसरा जो आइडियल आंसर आपका हो सकता है, जो मैं सोच रहा था कि आप में कोएग्जिस्टेंस है, कोएग्जिस्टेंस मतलब आप सह अस्तित्व में भरोसा करते हैं। ये एक अच्छा आंसर है कि आप कहीं भी रहेंगे तो आप उस समुदाय, उस एनवायरनमेंट, वहाँ के लोगों के साथ एक कॉर्डियल रिलेशन बना करके अच्छे से रह सकते हैं। ये एक अच्छा आंसर हो सकता है। तो आप बताइए कि मेरा नाम ए है, मैं बी शहर से बिलोंग करता हूँ और मेरी क्वालिटीज़ यही है। तो दोस्तों अब देखिए, जब जैसे ही आपने कहा कि मेरा नाम ए, अब समझ लीजिए किसी का नाम मान लीजिए कि नीरज है, तो हो सकता है उससे उस उसके नाम का अर्थ पूछा जा सकता है। किसी का नाम अगर मृत्युंजय है तो उसका नाम के अर्थ पूछा जा सकता है। किसी का नाम आदित्य है तो ये कह दिया जाएगा, अगर आपका नाम आदित्य है और कहा गया आप कि आप आदित्य के, आप हिंदी के लिए अप्लाई किए हो या पी आर टी के लिए अप्लाई किए हो, तो आपसे कहा जा सकता है कि इसके पर्यायवाची बताइए। तो अपने नाम का अर्थ आपको जरूर आना चाहिए, ठीक है। अगर आपको नहीं पता है तो उसको जानिए, अपने नाम का अर्थ, उसका पर्यायवाची, उसका विलोम, ठीक। दूसरा हो गया कि आप किस शहर से बिलोंग करते हैं। जैसे अभी एक बच्चे से बात हो रही थी तो उन्होंने बताया कि वो हाथरस से बिलोंग करता है। हाथरस क्यों फेमस है? तो हाथरस अगर किसी बुरे कारण से फेमस है तो आप उसको नहीं बता करके, यहाँ पे काका हाथरसी भी रहे हैं, काका हाथरसी के बारे में बताएंगे कि इनकी वजह से भी ये फेमस है और इनकी क्या क्या कविताएं हैं आपको ज़रूर याद कर लेनी चाहिए, ठीक है। अगर आप गोरखपुर से हैं तो आपको गोरखपुर के नाथ संप्रदाय के बारे में आपको थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए। अपने शहर के बारे में, शहर की ऐतिहासिकता के बारे में, उसके वाणिज्य के बारे में, उसके डेमोग्राफी के बारे में आपको जानकारी बिल्कुल होनी चाहिए। मैं आपको टू the point आज बता रहा हूँ, ये सारे क्वेश्चंस आपके इंट्रोडक्शन से निकल के आ रहे हैं। आपने बताया कि मैं ए हूँ, मेरा बी बी शहर से बिलोंग करता हूँ मैं, और मेरी क्वालिटी सी डी ई है, ठीक है। तो इसी से क्वेश्चन से ही क्रॉस क्वेश्चन आपके बनते जाएंगे, आपके आंसर से ही बनते जाएंगे। अगर आपको अपने शहर के बारे में नहीं पता है तो आपको जानकारी, कोई बरेली से है तो बरेली में और क्या खास बात है झुमका के अलावा, ठीक है। बरेली की बर्फी एक फिल्म बनी थी, क्यों बनी थी, बर्फी के बारे में क्या, क्यों क्यों बर्फी ही, क्यों नहीं लड्डू, तो इन सब चीज़ों को भी आप ध्यान दे सकते हैं अपने शहर। अभी एक विद्यार्थी मुझसे मिला था, वो मिर्ज़ापुर के बारे मिर्ज़ापुर से बिलोंग करता है, तो उससे पूछा गया कि आप मिर्ज़ापुर से, मैंने पूछा कि मिर्ज़ापुर के बारे में क्या जानते हैं आप, तो उन्होंने बताया कि विंध्याचल, वहाँ के विंध्याचली देवी हैं, वहाँ पे शक्तिपीठ है। फिर मैंने पूछा जबकि आप बताओ कि मिर्ज़ापुर और किसी कारण से भी फेमस हुआ है, तो उन्होंने कहा कि सर नहीं। मैंने कहा फिल्म आई थी, हाँ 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 सर मिर्ज़ापुर। तो भाई फिल्म मिर्ज़ापुर आई थी, कौन हीरो है उसमें, कब आई थी, ये सब भी आपको जानकारी रखनी पड़ेगी ना।
आपको अपने आसपास से करंट से अपडेट रहना पड़ेगा। समझ में आ गया? तो बेस्ट इंट्रोडक्शन ये हो सकता है कि मैं, मेरा नाम ये है और मैं इस शहर से बिलोंग करता हूँ और मेरी क्वालिटीज़ ये है। इसको बताने की ज़रूरत आपको नहीं है। Tenth, twelfth, B A, M A आपने कब किया ये आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि बायोडाटा में लिखा हुआ है और वो देख कर ही पढ़ते हैं, पूछते हैं। ठीक है। अब आता है आपका कॉन्फिडेंस। कॉन्फिडेंस कई बार क्या होता है कि यार ये कई बार क्या होता है कि आप गए और ए सी कमरे में अगर interview हो रहा है और आपका पसीना आने लगा, तो देखते ही समझ जाते हैं लोग कि भाई ये पसीने में तरबतर हो रहा है, पानी पकड़ा देते हैं। पानी आपको पकड़ाया जा रहा है तो आप पी लीजिए पानी, ये नहीं कि नहीं नहीं sir it's okay it's okay, पानी पी लीजिए फिर thank you कह दीजिए। लेकिन आपको कॉन्फिडेंस जो है वो कोई भी आपको सिखाएगा नहीं कि कॉन्फिडेंस कैसे बिल्ड करें, या फिर कहीं किसी दुकान में नहीं मिलेगा। मैं पहले भी कह चुका हूं आपको, कॉन्फिडेंस सिर्फ और सिर्फ आपको अपने आप से लाना पड़ेगा। ठीक है। वो इकबाल का शेर है कि खुद ही को कर बुलंद इतना, खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर मंजर से ये खुदा खुद पूछे कि बता तेरी रजा क्या है। पहले बुलंद करना पड़ेगा। और बुलंदी आती कैसे है? खुद को ये एहसास दिलाते रहने से कि मेरे अंदर आत्मविश्वास है और मैं कर जाऊंगा। अब एक बात यह है कि आत्मविश्वास एक सूडो होता है, एक ओवर कॉन्फिडेंस होता है। झूठा आत्मविश्वास कि हाँ हाँ मैं कर लूंगा, और आप भीतर से डाउन होते जा रहे हैं। एक की आत्मविश्वास का आपका लेवल इतना ज़्यादा हाई हो गया है कि आप जोर जोर से बोलने लगे, या जो से कोई सामने वाला आपसे कुछ कह रहा है उसकी बात को आप काटने लगे। तो ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए। कॉन्फिडेंस आपकी कामनेस के साथ होना चाहिए। आप बिल्कुल काम रह करके, बिल्कुल ही शांत रह के, कूल रह करके आप अपने कॉन्फिडेंस को बढ़ा सकते हैं। कैसे? सबसे पहले कि आप ये मानकर चलिए कि आपका रिटर्न में अगर अच्छा स्कोर है और आपको बुलावा आया है तो आप उस पार हैं। उस पार अपने आप को पहले इमेजिन कर लीजिए कि हाँ आप उस पार हैं, और इसके बाद अपने सब्जेक्ट कंटेंट पर जोर दीजिए। सब्जेक्ट कंटेंट को जितना ही ज़्यादा आप अच्छे से पढ़ेंगे, जितना ही ज़्यादा अच्छे से लिखेंगे और उसकी अलग अलग चैप्टर्स को आप अच्छे से रिवाइज करेंगे, तो फिर आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। क्यों? क्योंकि अगर आपके बैंक में पैसा रहेगा तो आपको हमेशा ये लगेगा कि मैं ये चीज़ खरीद सकता हूँ।
मैं ये चीज़ पा सकता हूँ, ठीक, क्योंकि आपके पास परचेसिंग पावर की कैपेबिलिटी कैपेबिलिटी है ना आपके पास कि हाँ मैं मेरे पास पैसा है, मैं खरीद सकता हूँ। तो ये पैसा आपका क्या है, आपका सब्जेक्ट कंटेंट। अगर आपके पास पैसा नहीं है और आप किसी बड़े मॉल में चले जाइए तो आपके अंदर वो एक ऐड आता है ना सफ़ेदी वाला, कौन सा ऐड है वो ऐड देख करके कि ये पहली बार है आखिरी बार नहीं, उससे नहीं होगा। आपके पास अगर है तो आप जा करके आ सकते हैं, खरीद सकते हैं। तो सब्जेक्ट कंटेंट वही पैसा है, वही धन है आपके लिए कि आप उस interview में बोर्ड में जा करके अपनी पोस्ट पा सकते हैं, अपना पद पा सकते हैं। ये कैसे आएगा ये तो आपको बेहतर तरीके से पता है कि आप उसकी जब तक प्रैक्टिस नहीं करेंगे, जितना पढ़ेंगे नहीं, तब तक आपको नहीं आना है। सबसे पहले सब्जेक्ट कंटेंट, अगर आप पी आर टी के लिए हैं तो एक से पाँच की किताबें पढ़ लीजिए। टी जी टी के लिए हैं तो नाइन टेन की किताब जरूर पढ़िए, और पी जी टी के लिए इलेवन एंड ट्वेल्व। तो इलेवन एंड ट्वेल्व में भी कुछ पर्टिकुलर टॉपिक आप जरूर चूज कर लीजिए जो जिसमें आप कंफर्टेबल हों और बेहतर तरीके से आप पढ़ा सकें। अब बार बार जो क्वेश्चन आता है कि डेमो टीचिंग कैसे करें, डेमो टीचिंग को आप बुलेट पॉइंट पर करिए, ठीक है। मैं बार बार आ, मैं ये लिखने वाला नहीं था आपको, लेकिन मैंने आज ये बुलेट पॉइंट लिख करके आपको समझाया है। जैसे मेरा एक टॉपिक क्या है, how to score good, ठीक है। अब इस टॉपिक को मैं लंबा खींच सकता हूँ, बहुत बड़ी बड़ी बातें करके, बहुत आपको एग्जरेट करके, लेकिन मैंने बुलेट पॉइंट दिया है कि आप इन बुलेट पॉइंट को देखें और आप समझ जाएं कि हाँ इन्हीं इन्हीं बातों पर चर्चा होने वाली है, इन्हीं टॉपिक पर। तो आप वीडियो देखें भी तो तीन चार मिनट के बाद अगर आपका मन करे तो जा सकें, लेकिन आप समझ तो गए कि हमने क्या बात करनी है, ठीक है। तो जब भी आप कोई टॉपिक पढ़ाएं, जैसे कोई हिस्ट्री का है, वो उसको अठारह सौ सत्तावन का रिवोल्ट पढ़ाना है, तो आप कॉज, इंसिडेंट्स और रिजल्ट, इन तीन टॉपिक पे समराइज कर दीजिए, कॉज, इंसिडेंट और रिजल्ट। आपका क्लियर हो गया टॉपिक, सामने वाले को भी समझ में आ गया और आपने बहुत बुलेट पॉइंट में बता भी दिया। फिर आप जा करके आप पहले लंबी लंबी भूमिकाएं बांधेंगे, ऐसे हुआ वैसे हुआ, इतना फुर्सत नहीं है उनके पास, ठीक है। और वो समझ जाएंगे कि ये केवल बातें बनाने वाला है। आपके पास अगर है तो आप उसको बुलेट पॉइंट में समझा देंगे। कहा जाता है कि संक्षिप्तता ही बुद्धिमत्ता की निशानी है। अगर आप संक्षिप्त तरीके से अपनी बात कह सकते हैं तो वो समझदारी उसी में है कि आप अपनी बातों को बहुत संक्षिप्तता से कह दें। अब ऐसा है नहीं कि आपको पॉलिटिकल भाषण देने हैं या जनता को इकट्ठा करके रखना है, ना ही आप यूट्यूब चैनल चलाने जा रहे हैं वहाँ पे कि यहाँ से शुरू से देखिए फिर लास्ट में आपको बताया जाएगा कि अच्छा मेन पॉइंट ये है, दोस्तों अगर आप, आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करिए, ऐसा वैसा। मैं खुद नहीं करता हूँ ऐसे। तो आप बिल्कुल जाएं और अपने टॉपिक को एकदम पॉइंट वाइज पढ़ाइए। अगर आप पी आर टी के लिए हैं, ठीक है, मैक्सिमम स्टूडेंट्स पी आर टी के लिए मैं देख रहा हूँ क्योंकि पी आर टी के लिए पोस्ट भी ज़्यादा थी, तो आप इसमें विजुअल्स अप्लाई करिए। अगर पोएम आप पढ़ा रहे हैं, ठीक है, कोई सूरज का है, कोई पकौड़ी का वाला पकौड़ी वाला पोएम है, ठीक है, या मैथ्स पढ़ा रहे हैं तो आपको शेप पढ़ाना है, सर्कल का शेप कैसा होता है, ट्रायंगल का शेप कैसा होता है, तो आप विजुअल्स को अप्लाई करिए। अगर आप प्राइमरी में विजुअल्स पर जोर नहीं देंगे तो कहाँ देंगे, क्योंकि बच्चे विजुअल से ज़्यादा आकर्षित होते हैं और आपकी टीचिंग भी ज़्यादा इफेक्टिव बनती है। ठीक है, पोएम अगर आप पढ़ा रहे हैं तो आपको अपने हाव भाव के द्वारा, अपने स्टिमुलस वेरिएशन, अपने वाणी के द्वारा, अपने भाषा के द्वारा ऐसा आरोह अवरोह रखना है कि जहाँ पर जोर देना है वहाँ पर जोर दीजिए, जहाँ पे धीमे करना है वहाँ पे धीमे करिए, लेकिन इस बात का ध्यान रखिए कि आपको बांध कर रखना है। और ये बांध कैसे सकते हैं आप? अपनी आवाज़ से और अपने आवाज़ की वेरिएशन से। ठीक है, तो इस तरीके से आप अपनी डेमो टीचिंग को इफेक्टिव बना सकते हैं। एक विद्यार्थी अभी इसको मैं देखा है, वो इतना ज़्यादा नर्वस था और उसका सब्जेक्ट कंटेंट बहुत बढ़िया था, सब्जेक्ट कंटेंट बढ़िया था, डेमो टीचिंग उसकी बहुत अच्छी थी, लेकिन ये स्माइल गायब थी। ऐसा लग रहा था कि अगर उसको अभी कुछ बोल दिया जाए तो वो रो देगा, या तो ये सोच कर आया होगा कि अगर मुझसे गलती हो गई तो मुझे फांसी चढ़ा दिया जाएगा या फिर उसको कैद कर लिया जाएगा। पर इसमें क्या नुकसान है आपका? कहा जाता है कि <clears throat> sadness and smile are both infectious. आपका दुख और आपकी मुस्कान दोनों ही दूसरे को प्रभावित करती है। आपके अगर आप हमेशा मुंह बनाए रखेंगे तो सामने वाले लगेगा कि अच्छा ही तो हमेशा दुखी रहता है। अगर आप में स्माइल है तो नहीं भी है, अगर आप फेक करते हैं तो कम से कम फेक करते करते आपको ओरिजिनलिटी आ जाती है। तो उस विद्यार्थी से मैंने कहा कि आप स्माइल करने की प्रैक्टिस करिए। देखिए, मैंने अपनी तरफ से कहा कि आप स्माइल करने की प्रैक्टिस करिए, और वो कहा कि सर मैं पूरे ऑटो में स्माइल करते हुए आ रहा था, प्रैक्टिस करते हुए आ रहा था कि मैं स्माइल करूँगा, स्माइल करते करते आ रहा था, लेकिन यहाँ आते ही मुझे पसीने आने लगे और मेरी स्माइल गायब हो गई।
तो अब ये बताइए कि अब इसका क्या कर सकते हैं। आप में आपने इंट्रोडक्शन अच्छा दे दिया, सब्जेक्ट टीचिंग आपकी अच्छी है, डेमो आपका अच्छा हो गया, सब्जेक्ट कंटेंट अच्छा है, ये नहीं है तो लगेगा कि कुछ जो दाल में तड़का आपने अच्छा लगा दिया, आपने धनिया डाल दिया, आपने आ, वो लहसुन डाल दिया, अदरक डाल दिया, लेकिन नमक नहीं डाला आपने, तो फिर कुछ अच्छा नहीं हुआ। नमक से याद आया मुझे कि <clears throat> एक बार एक देखिए नमक का क्या रोल है, और स्माइल ही आपकी ज़िंदगी का वो नमक है जो आपको हर कहीं, चाहे आप interview में जाएं, चाहे आप अपनी व्यक्तिगत ज़िंदगी में रहें, या फिर आप अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के बीच में रहें, वो प्रभावित करती है। एक बार एक राजा के पास, राजा को तीन बेटियां थीं। तो राजा ने अपनी बेटियों से पूछा कि ये बताओ कि कौन मुझसे कितना प्यार करता है। एक बेटी ने कहा कि पापा मैं आपको हाथी घोड़े के बराबर प्यार करती हूँ, इस राज्य में जितने हाथी घोड़े हैं मैं उसके बराबर प्यार करती हूँ। दूसरे ने कहा कि पापा मैं आपको अपने पास अपने खजाने में जितना सोना चांदी है उसके बाद बराबर प्यार करती हूँ, जितने हीरे जवाहरात हैं उसके बराबर प्यार करती हूँ। तीसरे के पास जब राजा गए तो उसने कहा कि पापा मैं आपको नमक के बराबर प्यार करती हूँ। अब इतना सुनना था कि राजा जो है वो गुस्सा हो गया कि तुम मुझे नमक के बराबर प्यार करती हो, ये तुच्छ नमक। हाँ पापा मैं आपको नमक के बराबर प्यार करती हूँ। तो राजा गुस्सा हो गया, आग बबूला होकर के राजा ने कहा कि ऐसा है बेटी, अब तुम हमारे राज्य से निकल जाओ, मैंने तुम्हारे लिए क्या नहीं किया और तुमने मेरी मेरे प्यार की तुलना नमक से कर दी। अब बाप ने गुस्से में अपनी बेटी को राज्य से निकाल दिया। राज्य से निकल गई वो। राज्य की सीमा पर जब वो पहुंची तो फिर तब तक शाम हो गई थी। फिर वो जंगल आ गया। अब जंगल अंधेरा, शेर, भालू, जंगली जानवर, सांप, इन सबों से डर की वजह से वो लड़की एक पेड़ पर चढ़ गई और वो रोए जा रही थी, सुबक रही थी। रात गहराती गई, गहराती गई। तब तक से पड़ोसी राज्य का राजकुमार शिकार खेल करके अपने राज्य की तरफ लौट रहा था। उसने देखा कि किसी आ, की सुबकने की आवाज़ है, तो उसको लगा कि भालू की सुबकने की आवाज़ है और वो अपने सैनिकों को सतर्क कर दिया। फिर उसे एहसास हुआ कि नहीं, ये किसी इंसान के सुबकने की आवाज़ है। तो गया पेड़ के पास और पूछा कि कौन हो तुम, क्या तुम कोई गुप्तचर हो, तुम्हें गिरफ्तार किया जाता है। लड़की को नीचे उतारा गया और फिर लड़की नीचे आई।
उसने अपनी सारी कहानी बताई कि ऐसी ऐसी बात है। अब चूंकि राजा की बेटी थी, राजकुमारी थी, सुंदर थी, तो राजकुमार ने कहा कोई बात नहीं, तुम चलो हमारे साथ, चलो ले चलूं तुम्हें तारों के शहर में। तो चली गई, राजकुमार ने उससे शादी कर ली। देखिए, हर घटना जो है वो खराब के लिए नहीं होती है, हमेशा बुरे के लिए नहीं होती है, उसमें कुछ अच्छाई भी छुपी रहती है। फिर वो शादी कर लिए और खुशी खुशी राजकुमार और राजकुमारी रहने लगे। समय हमेशा एक साथ एक साथ एक जैसा तो नहीं रहता है, समय बदलता है, चीज़ें बदलती हैं, दिन बदलता है। समय बदला और जो उसके पिताजी थे जिन्होंने उसको राज्य से निकाला था, उनके राज्य पर किसी दूसरे राज्य वाले ने अटैक कर दिया और इस अटैक में उसका सामना नहीं कर पाए पिताजी। अब उनको कैद करने के लिए उस राज्य का राजा कोशिश करने लगा, लेकिन ये भी भाग गए। अब भाग कर गए कहाँ? वहां उस जंगल में जिस जंगल में इनकी लड़की गई हुई थी। और वो लड़की जिस जंगल में गई थी वो भी जंगल पार करने लगे। फिर वो पहुंचते पहुंचते उस राज्य की सीमा पर पहुंचे जिस राज्य में इनकी राजकुमारी, इनकी बेटी अब रानी बन के रह रही है। उनके राजा के सैनिकों ने पकड़ लिया। किसको? राजकुमारी के पिताजी को। कौन से राजा के? वही राजकुमारी जिसके उसके पति के उसके पति के सैनिकों ने राजकुमारी के पिता को पकड़ लिया कि तुम कोई गुप्तचर हो, तुम कौन हो, क्या हो, चलो तुम्हें राजा के पास पेश किया जाता है। अब दरबार में राजा के पास जब पेश किया गया तो राजा ने प्रश्न पूछना शुरू किया कि तुम कौन हो, तुम्हारे दरबार में क्या कर रहे थे। अब इतने दिन से भागते भागते वो राजा बहुत भूखा हो गया था। उसने कहा कि मैं आपके सारे सवालों का जवाब दूंगा, लेकिन सबसे पहले आप मुझे भोजन कराइए। तो आप धीरे धीरे कहानी समझ ही गए होंगे। तो राजा ने कहा ठीक है, सैनिकों इनके भोजन का प्रबंध किया जाए। रानी ऊपर से बालकनी में से देख ली कि ये तो मेरे पिताश्री हैं। रानी ने कहा कि नहीं, भोजन जो है वो मैं बनाऊंगी। राजा बड़ा आश्चर्य में आ गया कि ये भोजन बनाएगी, बताइए, जो आज तक मेरे लिए चाय नहीं बनाई है राजकुमारी, सेविकाओं से ही सारा काम होता रहा, आज ये भोजन बनाने के लिए कह रही, क्या बात है। राजा को शक भी हुआ, लेकिन रानी ने कहा कि आप थोड़ा धैर्य रखिए, आपको सब पता चल जाएगा, भोजन मैं ही बनाऊंगी। रानी ने भोजन बनाया और अलग अलग तरह के पकवान बनाए।
और किसी भी पकवान में उसने नमक नहीं डाला। सारे पकवान, पनीर की सब्जी, चिकन, मटन, जितने सब चीज़ हो सकता था सब कुछ बनाया मसालेदार, कि अगर आप अभी मेरी कहानी सुन भी रहे होंगे तो आपके मुंह में पानी आ रहा होगा। राजा के सामने टेबल पर रखा गया, दस्तरखान बिछाया गया और राजा एक एक करके सारे पकवान खाना शुरू किए। राजा ने खाना खाया, ये कभी ये उठाए कभी वो उठाए, किसी में स्वाद नहीं। और राजा चूंकि अभी भिखारी हुआ है, अभी ताज़ा ताज़ा, उसका एटीट्यूड जो है वो राजा वाला ही है। उसने पूरा खाना उठा करके टेबल से फेंक दिया कि ये कैसा भद्दा मजाक मेरे साथ हो रहा है। और जैसे ही उसने खाना फेंका वैसे ही तलवारें खींच गईं कि बताओ इतने मेहनत से राजकुमारी ने बनाया और इसने फेंक दिया। तब राजकुमारी पर्दे से बाहर आती है और अपना घूंघट उठाती है, कहती है कि पिताजी अभी आपको समझ में आया कि नमक की क्या अहमियत है। अगर व्यक्ति को बहुत दिनों तक नमक ना मिले तो वो बीमार हो सकता है, बीमार होकर वो ख़त्म भी हो सकता है। इसका मतलब कि मैं आपको नमक के बराबर नहीं, अपने प्राण के बराबर प्यार करती थी। हाथी घोड़ा आपका चले गए, सोने चांदी चले गए, लेकिन नमक की आस आपको आज भी है। तो दोस्तों, स्माइल ही आपका वो नमक है जो आपकी ज़िंदगी के हर पकवान को, आपकी हर परिस्थिति को अच्छा बना सकता है। चाहे वो आपका interview हो, चाहे आपकी किसी भी परिस्थिति, interview में अगर आप पास कर रहे हैं तब भी, फेल कर रहे हैं तब भी, जीवन की हर सफलता असफलता में आप अगर मुस्कान अपने साथ रखते हैं तो फिर आपको किसी भी जीत या हार से आप परे जा सकते हैं। तो मैं आपसे फिर से कहता हूं कि आप इन सब चीज़ों को याद रखिएगा और आपके जो भी क्वेश्चंस हैं आप मुझे भेजिएगा। मुझे जैसे समय मिलेगा मैं आपको आपके सामने आऊँगा और फिर आपके साथ कुछ भी जो भी मेरे पास अनुभव है, तजुर्बा है, थोड़ा बहुत जो ज्ञान है वो आपके साथ साझा करूँगा। बहुत बहुत शुक्रिया, आप बने रहिए मेरे साथ। आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं कि आप सभी किसी ना किसी पद पे, जिस पद पे आप प्रयासरत हैं, सफल हों।